हिबिस्कस यानी गुड़हल प्लांट में इस तरीके से फ्लावर लेने के लिए आपको प्लांट को देना है बहुत ही अच्छा से सनलाइट। देखिए पूरा दिन में ये प्लांट मेरा सनलाइट में रहते हैं, इसलिए बालकोनी में लगा हुआ है, 12 इंच गमले में लगा हुआ है। तभी भी देखिए कितना बढ़िया तरीके से इसमें ग्रोथ भी आपको दिख रहे हैं, कलियां तो दिख ही रहे हैं और काफ़ी फूल खिला हुआ है। देखिए एक फूल आपको दिखा रही हूँ, बाहर के तरफ है, काफ़ी फूल खिला हुआ है। इस वीडियो में एक पैकेज आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिसमें रहेगा बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र, ऑर्गेनिक homemade फर्टिलाइज़र, साथ ही साथ में प्लांट में कीड़ा ना लगे इसके लिए हमको इंसेक्टिसाइड का भी प्लांट में स्प्रे करते रहना है। तो कौन सा फर्टिलाइज़र, कौन सा इंसेक्टिसाइड एक ही साथ आपको हिबिस्कस गुड़हल प्लांट में डालना है, स्प्रे करना है, इसी वीडियो में ही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। क्योंकि फ्रेंड्स हिबिस्कस गुड़हल प्लांट में इस तरीके से फूल लेने के लिए यानी बार्ड ड्रॉप का प्रॉब्लम से दूर रहने के लिए जैसे ही आपको फर्टिलाइज़र के ऊपर ध्यान देना है, साथ ही साथ में कीड़ा ना लगे प्लांट में तो उसको भी अच्छे से आपको ध्यान देना है। और आपका हिबिस्कस प्लांट में फूल नहीं खिल रहे हैं तो आप एक काम कर सकते हो, देसी वैरायटी का हिबिस्कस का प्लांट आप लगा सकते हो। देसी वैरायटी आप लगाएंगे तो फूल खिलाने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको दिखा रही हूँ कि मेरा हिबिस्कस प्लांट ये वेस्ट फेसिंग बालकोनी में है और पूरा दिन में ही इसमें सनलाइट लगता है कि हिबिस्कस प्लांट में फूल और ग्रोथ के लिए सनलाइट बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और देखिए फर्टिलाइज़र आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये है बायो एंजाइम, बनाना पील से मैंने बना के रखी हूँ। आप डिटेल्स इसका वीडियो देखना चाहते हो तो मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से चेक करके बायो एंजाइम बना लीजिए। एक ही बार आप बना लीजिए, साल भर आपको इस्तेमाल आप कर सकते हो। साल भर और कोई फर्टिलाइज़र नहीं देंगे तभी भी चलेगा। और यहाँ पे और एक बायो एंजाइम आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये है लेमन छिलका से बना हुआ है बायो एंजाइम। तो इस वीडियो में आपको अल्टरनेटिव भी बताऊंगी कि अभी फ़िलहाल आपके पास बायो एंजाइम नहीं है तो आपको कौन सा फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले बायो एंजाइम का इस्तेमाल आपको दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने पोटेशियम बेस्ड फर्टिलाइज़र लिया है, बायो एंजाइम जैसे बनाना पील फर्टिलाइज़र, और साथ में मैंने और एक बायो एंजाइम लिया है, लेमन छिलके से बना हुआ है। लेमन का इस्तेमाल इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हिबिस्कस प्लांट का सॉइल को हमेशा हमको एसिडिक मेंटेन करके रखना है।
आपका हिबिस्कस गुड़हल प्लांट का सॉइल एसिडिक रहेगा तभी प्लांट में कलियाँ बनेगा, कलियाँ ड्रॉप नहीं होगा और जो फूल खिलेगा कलर भी बहुत बढ़िया मिलता है और बहुत ही बड़े साइज़ का मिलता है। तो मैंने यहाँ पे कितना नाप पे लिया वो भी आपको बता देती हूँ। मैंने लिया है यहाँ पे दो लीटर पानी और दो लीटर पानी के साथ मैंने मिला दिया है एक ढक्कन बनाना पील फर्टिलाइज़र का बायो एंजाइम और एक ढक्कन दिया मैंने लेमन पील फर्टिलाइज़र, ये भी बायो एंजाइम है। यानी दो लीटर फर्टिलाइज़र के लिए मेरे को लेना है दस M L banana peel bio enzyme और दस एम एल लेमन छिलका से बना हुआ है बायो एंजाइम। दोनों चीज़ को अच्छा से मिलाने के बाद थोड़ा सा हल्दी का पाउडर भी आप ऐड कर दीजिए तो फंगस से भी प्लांट दूर रहे। यानी ये जो पैकेज है फर्टिलाइज़र आपको दिखा रही हूँ, इसका इस्तेमाल से आपको अलग से प्लांट में फर्टिलाइज़र नहीं देना है। प्लांट में इंसेक्ट लगे, चींटियाँ लगे, उसके लिए और कोई इलाज करने का ज़रूरत नहीं है। प्लांट को अच्छा से पोटेशियम भी मिलेगा और हिबिस्कस गुड़हल प्लांट का सॉइल एसिडिक भी बना रहेगा। यानी कंप्लीट एक पैकेज है फ्रेंड्स। तो अब देखिए आपको दिखा रही हूँ, आपके पास फिलहाल बायो एंजाइम नहीं है तो आपको करना क्या है, बनाना पील लेना है और लेमन लेना है। लेमन का छिलका भी आप ले सकते हो और लेमन में रस है ऐसे भी आप लेमन ले सकते हो। एक से दो दिन तक आपको पानी में भिगो के रख देना है ये दो चीज़। आपके पास कितना क्वांटिटी का प्लांट है उसके हिसाब से आप इसका रेडी कर लीजिए। एक प्लांट के लिए एक छिलका काफ़ी है और आधा से आधा यानी एक नींबू का आप चार टुकड़ा करेंगे तो उससे जो एक टुकड़ा रहेगा उसको आपको एक प्लांट के लिए इस्तेमाल करना है और बाकी जितना प्लांट है उसके अकॉर्डिंग आप बना लीजिए। एक दिन भिगो के रखने के बाद कि दो दिन भिगो के रखने के बाद आपका फर्टिलाइज़र रेडी हो जाएगा। उसके साथ आप पानी मिला के प्लांट में देते रहिए। फर्टिलाइज़र के साथ साथ में आपको हमेशा इस्तेमाल करते ही जाना है प्लांट में अच्छा से कोई इंसेक्टिसाइड। तो होममेड इंसेक्टिसाइड आपको दिखा रही हूँ, इसमें कोई नुकसान नहीं है। आप डेली बेसिस पे भी इस्तेमाल कर सकते हो। आपका प्लांट में ज़्यादा प्रॉब्लम है और प्लांट में प्रॉब्लम नहीं है तो हफ्ते में एक बार क्या हफ्ते में दो बार भी आपको इस्तेमाल करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिया है एक लीटर पानी। एक लीटर पानी के साथ मैंने मिला दिया है चार से पाँच ड्रॉप ये हैंड वॉश। उसके बाद देखिए पहले हैंड वॉश को अच्छे से पानी में घोल के मैंने एक लीटर ये स्प्रे बॉटल में डाल दिया है जैसे आपको दिखाई। और लास्ट में आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना है डेटॉल का। डेटॉल आपको कितना लेना है, आपको आधा ढक्कन, ये जो कैप है कैप का आधा ढक्कन आपको लेना है, इससे ज़्यादा आपको लेना नहीं है। और बहुत ही बढ़िया हमारा ये होममेड इंसेक्टिसाइड बन गए हैं।
इस इंसेक्टिसाइड को आप ज़रूर इस्तेमाल करिए। मिलीबग हिबिस्कस प्लांट में तो रहेगा ही नहीं, साथ में एफिड जो छोटा छोटा कीड़ा लगता है वो भी नहीं रहेगा। स्पाइडर माइट जो मकोड़े का जाली बनता है वो भी आपका हिबिस्कस गुड़हल प्लांट में बिल्कुल नहीं रहेगा। तो इस तरीके से होममेड इंसेक्टिसाइड देखिए इस तरीके से स्प्रे आपको कर लेना है। लास्ट वीडियो में भी आपके साथ शेयर किया है कि स्प्रे आपको किस तरीके से करना है। तो हमेशा स्प्रे आपको इसी के तरह ही करना है जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। पानी का धार इस तरीके से होना चाहिए। तो फ्रेंड्स तरह तरह का फर्टिलाइज़र और किस तरीके से इंसेक्टिसाइड आपको बना लेना है होममेड, आपको लास्ट काफ़ी जैसे चार पांच वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो भी आपको इजी रहे आप ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए, आपका प्लांट में ज़रूर फूल खिलेगा। फूल खिलने का प्रॉब्लम है तो फूल तो खिलेगा ही। जैसे देखिए मेरा ये छोटा सा छोटा प्लांट में भी किस तरीके से कलियां बन रहे हैं। छोटा गमला में प्लांट लगा हुआ है, उसमें भी आपका हिबिस्कस प्लांट में फूल खिलते रहेगा। तो हिबिस्कस प्लांट में किस तरीके से फर्टिलाइज़र देना है, कौन सा फर्टिलाइज़र देना है, मिट्टी को किस तरीके से रखना है, इस तरह आप छोटा-छोटा जो टिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसको आप ज़रूर फॉलो करना है। तो आपका हिबिस्कस प्लांट में फूल खिलेगा। और जैसे मैंने आपको बताया कि आपके पास हाइब्रिड हिबिस्कस का प्लांट है, इक्का दुक्का फूल खिल रहे हैं और फूल खिलाने के लिए आप काफ़ी मेहनत कर रहे हो, तो आप देसी हिबिस्कस का प्लांट ज़रूर लगाया करिए। जितना मेहनत आप हाइब्रिड हिबिस्कस प्लांट के साथ कर रहे हो, देसी हिबिस्कस में इतना ही केयर करिए, उससे भी ज़्यादा यानी हाइब्रिड हिबिस्कस से ज़्यादा रिजल्ट यानी ज़्यादा से ज़्यादा फूल आपको देसी हिबिस्कस में ज़रूर मिलेगा। और देसी हिबिस्कस यानी गुड़हल में काफ़ी कलर का फूल आपको मिलता है, तो आप ज़रूर लगाया करिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। मेरे साथ जुड़ने के लिए चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।